कुछ बीमारी ऐसे होते हैं जो जिसकी कोई उसके तालुक नहीं है जैसे अभी मैंने एक उसमें ड्रामा में किया था वर्स की बीमारी जो होते हैं वाइट पैचिस होता है उसके कहीं कुछ हलका नहीं होते हैं डाक रंग होते हैं उसको पर एक वाइट से पैचिस पढ़ जात होगा फेस पेज़ कहीं हो वाइट हो रहा है बिलकुल बहुत सादा कहीं से क्या कहने चाहिए फिग्मेंटिशन बिलकुल खत्म होता है वाइट और वाइट पैज बरह होते जाते वो जो उसके एक वड़ी अजीब से हिसाब है जो लोग समझते है खाली वाइट करते हैं नहीं उसका वाइट के नीचे साइड में डार्क सरकल होते है उसके बाद स्किन कंफलिक्शन होता है तो लहाएज उसको बनाने ही बहुत मुछल होता है तब डिपेंड करता है किस तरह की विमारी इसके बाद आते है इसकार इसकार क्या चीज़ है इसकार है पुराने सकम किसी सकम के निश िए इसकी जो निशान रह जाते चैरे पे कभी किसी कोई चोट लगाता है कोई चेरे पे कट लगाता है उसको स्टिच के निशान के साथ रहते हैं जैसे मेरे बच्पन पे ये हाथ पे एक निशान है अभी भी और इस निशान को अगर आप देखें तो ये बाकी स्कीन कलर से इस की इस जगह के स्कीन अलग है वो यह होता है जब क इसको पते नहीं आपके इतना कैमरे पे नमाया आ रहा है ये एक निशान है मेरी हाथ पे ये पूरा ये देखें इसके जगह के जो इसके नहीं ये अलग हो गया ठीक ये एक निशान रहे गया सेम इसी तरह ये मेरा हाथ जल गया थे ये मेरा हाथ पे जल गया थे पते निशान ये देखे, ये जो पॉइंट है, ये जगा पर एक, इसकिन से हट के कमपलिक्शन है, ये जो जगा है, ये जगा की कमपलिक्शन अलग होते हैं, ये एक निशान रहे गए जलने का, तो इसी तरह जो इसकार होते हैं, वो मुक्तिलिफ किसम किया आते हैं, वो निशान को इसकार जनना एक जखम नहीं होते हैं, जनने के मुक्तलिफ OBS होते हैं इसको तीन टेगरी में किना जाता है फर्स्ट डेगरी बर्न कहते हैं तर्ड डेगरी बर्न फर्स्ट बर्न में यह होता है जो जहान कि यह आपको देखे होंगे हाथ वétais सा गिरमी लगा तो एक छाड़इ निकल आते है इसकीन फूल जाता है तो एक छाले बनता है वो एक बर्स के निशान होते है वो छाली से एक पड़ा होता है और आप हो छाली में से पानी निकल जाते है और आप pituses और फ़ोजिदे पानी साते है उसको second degree burn कहते है, उसके नदर आना शुरू हो जाते हैं और उसमें लाल लाल वो और जलावा स्कीन के जो काला काली portion है वो नदर आना शुरू होते है उसको second degree burn कहते है। third degree burn वो है जो third degree बार्ड नहीं होते हैं उस से जादा जलते हैं तो हमारे बाड़ी में फैट है वो पहले skin को जलाता है फिर ghost को जलाता है फिर वो fat को भी जला देता है तो आप देखे होंगे जो बड़े जो जखं होते वो लिड़निंग अगर किसी ताइम परकिसी असपियलिले के बर्न डिपार्टमेंट में चले जाएं, तो उसको देखेंगे जो उनको पर पिलड़ जखं पर पिलप पिलड़ निशान होता है। और फिर खृम होता है पिर फ़स होता है वह पस नहीं होते पीला वाला जो हलो फिला के चर्वी है फिला जो फैट ऑफ बाड़ी बाड़ी बन कर गया insights पिर जो फेलिश के जो redness आता है फिर उसको अंदर जो पानी रिस रहा है उसे पानी के आता है और साइडों में जो चाले उसके जखम के वो तो बाला ये भी एक अलग होता है तो लहाज़ा बर्न में भी बर्न मेक अब में भी तीन चार स्टेज होता है ये देखाए जाता है किस इसमें, कितनी स्टेज्ट पे क्या बर्न हो चुके हैं ये बर्न अगर आप किसी प्लास्टिक सरजियन्ट की हाॉस्पिटल में आप विजिट करें और उसके वॉर्ड को देखें तो प्लास्टिक सर्जियन्ट होमन बर्न केस्स कर रहे होते है तो उनके वर्ड में वो नजर आता है, या बर्न वर्ड में आपको नजर आ जाएगा ये जगर पे आपको एक मिसाल देते जाओं, जिस तरह कभी-कभी जिंदगी में ये कम मौका मिलता है, मुझे एक टफ़ा मौका मिलता है, इतना हाई मेक अप करने का हम एक टीवी पे एक सीलर बना रहे थे उसके नाम था पना उसके पूलिसर थे शजाद खिल्जाप उन्होंने मुझे लेके गए लोकेशन पे और कहने लगे कमाल मेरी डिमांड के लिहाज से ये पुल उड़ जाना चाहिए हम आफगानिस्तान के वार दिखा रहे थे उन दिने पे रिशन आफगानिस्तान दिखा रहे थे वो कह रहे थे ये पुल उड़ जाना चाहिए तो मेरे पास इतना पैसे नहीं है ये पुल उड़ा के मैं दोबारा इसको बिल्ड करूँ तो मैंने एक शौट लेना है पुल को इस तरफ धमाका करना है और इधर मैंने शकील को एक्टर को लिटा के रखना है मैंने वहां से पैन के कि उसके इस एक्टर के चेहरे पर हूँ और ये लगे जो पुल उड़ गया है उसके चेहरे इस तरह बर्न हुआ इस तरह फटा हूँ जो उससे लगे पुल उड़ गया है फिर मैं प्लास्टिक सर्जेंट दोक्टर फैज मुहमद फैज जो कराची का मुशूर है उनका वार्ड विजिट किया उन्होंने मुझे डिफेंट वर्निंग वो दिखाये उसके बाद काफी हमारे साथ उनके साथ इस वे गफशफ हुई फिर मैं जब वो आकर वो मेक अप किया तो आई गॉर्ड फॉर्ड फॉर्ड वर्ड वार्ड वोजू जो इस मेक अप में मिला तो बर्न इस तो इस तो खार एक अला कहनी है बाकि आप लोग जब ही कुई काम करें तो मेरे कहने कोंता है उसको फोड़ा सा जाके रिसर्च कर ले तो आप काम बहुत अच्छा हो जाएगा विल्गेट यू बेस्ट रिजल्ट अगर मैं वह विजिट ना करता और उजगा ना देखता तो शायद मेरे बर्निंग के वो कंसिट होता ही निए जिए जिए कुई में कभी मैंने इस तरह के बर्न केसिस नहीं देखा जो मैं जिना हॉस्पिटल कराची में मुझे देखने को मिला वो पेशेंट जो सारे देखने यह उंको टेंट पर लख़े होते हैं उनकी कपरा भी नहीं चुच्छा सकते पंटी भी नहीं कर से ते सिर्फ एक हलका से नेट टेंट लगा के उसके अंदर रखे होते हैं ताकि हमापास करें इसके बाद आता है वूंड जखम जखम जो है यह भी कई किसम के होते हैं मुक्टिफ चीजों के जखम होती जिसी एक छुडी से एक कट लग गया, कहीं से हाध से कट पर गया चुड़ी में हाथ पर जखम दे रहा है छुड़ी वा जखोगा एक एकस्रेंट पर होता है जिस में पूरे जग़ जग़ जगह से इसके नूर जात है वो उसके एक में कब अलग होता है उसको आद किसी दें मुका मार दिया उसको यहां से खुन निकाल दिया आंकों सुजा दिया वो एक अलग जखम होगा मुक्तिलिफ चीजों के मुक्तिलिफ जखम एक जैसा नहीं होता है हम समझते हैं जो आमन लोग होते खाली ब्राउन लगा दो और खुन लगा दो वो जखम हो जाए वो नहीं होता है जखम को देखा जाते है इस करेक्टर ने कहां से है कि जगर पर इसको चोट लगी क्या हुआ आप लेटेस्ट फिल्में देखें उसको देखें कितनी किसम को उन्होंने जखम बनाए ये जो मुक्तली वार मुवीज उसमें बहुत सारे आपको ये सारे चीज़ें मिलेंगे देखने के लिए आपको एक चीज़े बता दूँ इस स्टेज़ में जो फिल्म जो है वो हमारे एक बहुत बड़ा स्कूल है सिखने का मैंने अपने लाइफ में बहुत सारे चीज़े फिल्में देख देख की सिखी कुसी हमारे बुज़र्ग ने ये हमसे ज़्यादा एक्षपिरिंस आद्मी ने वो काम किया हुआ जब का आपको ये बेसिक समझ में आ जाएगा तो वो काम देखेंगे तो आपको फट से समझना जाएगा ये ऐसे हुआ हुआ है इसने ये-ए किया हुआ है तो लहाजा ये आप फिल्मों में देखें कई किसम की जखना हुआ दिखाते कई चोट लगे हुए दिखाते प्लेन से एक्सेंट रुआ हो दिखाते हैं, डोट पे एक्सेंट रुआ हो दिखाते हैं, यह उन्ट के मेक अप के में आपको होता है, जखम I hope आप लोग को सारी यह समझ में आते जा रहे हैं और जो मैं एक्स्पेंट करते जा रहूं